हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं MM Baldodia अभिव्यक्ति के माध्यम से आपसे मुखातिब हो रहा हूं। neet UG दो हज़ार बाईस का रिजल्ट आने वाला है और जैसे रिजल्ट आउट होगा काउंसलिंग प्रोसेस शुरू होगी। जैसा कि हमारा आपसे वादा था, इस काउंसलिंग प्रोसेस में पूरी आपको हेल्प करेंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको aasam से delhi तक की सारी बातें बताऊंगा। स्टेट aasam से लेकर स्टेट delhi तक कौन सी कॉलेज में आपको एडमिशन लेना चाहिए और कट ऑफ क्या रहने वाली है, state wise, category wise complete cut off detail जो है वो मैं आप तक पहुंचाऊंगा। ये जो वीडियोज हैं कुछ फेजेज में आएंगे। पहले फेज में जो आज वीडियो आपके सामने आ रहा है उसमें A B C D details हैं। अल्फ़ाबेट ए से लेकर अल्फ़ाबेट डी delhi तक, aasam से delhi तक की स्टेट्स जो हैं उनके मेडिकल कॉलेजेस का नंबर कितना है, मेडिकल कॉलेजेस की टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है और कैटेगरी वाइज कट ऑफ कितना रहने वाला है, ये सारा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इस वीडियो में जितना कंटेंट रखा गया है हमारी टीम ने, एक्सपर्ट्स ने मिलकर तैयार किया है, बारीकी से पिछले रिकॉर्ड्स का अध्ययन करते हुए आप तक सुलभ करवाया है, जिससे आपको सही बातें पता लगें और इस बात की neet UG काउंसलिंग में आपको इस बात का बेनिफिट मिले। स्टूडेंट्स, अगर आप aasam के मेडिकल कॉलेजेस में जाना चाहते हैं तो aasam स्टेट के मेडिकल कॉलेजेस में जाने के लिए आपको कितने मार्क्स ज़रूरी हैं, पिछले साल के रिकॉर्ड्स के हिसाब से आपको ये बता रहा हूँ। aasam में टोटल मेडिकल कॉलेजेस का नंबर है नाइन, गवर्नमेंट medical colleges नौ हैं और ग्यारह सौ पचास सीटें हैं। अगर दो हज़ार इक्कीस का कट ऑफ हम देखें तो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट को पाँच सौ बत्तीस नंबर पर कॉलेज मिल गया था और ऑल इंडिया रैंक थी उनसठ हज़ार दो सौ पिचासी। ओ बी सी के कैंडिडेट को चार सौ बासठ नंबर पर कॉलेज मिला था, ऑल इंडिया रैंक थी एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ चौवन। ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट को पाँच सौ चौबीस नंबर पर कॉलेज मिला था, ऑल इंडिया रैंक थी पैंसठ हज़ार तीन सौ चौवालीस। एस सी के कैंडिडेट को चार सौ अड़तालीस नंबर पर कॉलेज मिला था और ये ऑल इंडिया रैंक थी एक लाख पैंतीस हज़ार चार नौ सौ तैंतालीस। एस टी के बच्चे को तीन सौ चौहत्तर नंबर पर कॉलेज मिला था और ऑल इंडिया रैंक थी दो लाख सत्ताईस हज़ार सात सौ सत्तावन। तो आप ये देख सकते हैं कि ओ बी सी के बच्चे को भी यहाँ चार सौ बासठ नंबर पर कॉलेज मिल गया था। ये स्टेट काउंसलिंग जो पचासी परसेंट है उसका डेटा मैं आपको बता रहा हूँ। अगला स्टेट हम ले रहे हैं bihar. अभी राजनीतिक उठापटक के चक्कर में bihar चर्चा में है और bihar में दो हज़ार इक्कीस का जो कट ऑफ रहा वो मैं आपके सामने बोल रहा हूँ। Total number of government medical colleges है बारह और total number of government medical seats है वन फाइव वन फाइव, पंद्रह सौ पंद्रह। जनरल कैटेगरी के बच्चे को छह सौ दस नंबर पर कॉलेज मिला था, चौदह हज़ार छह सौ सड़सठ ऑल इंडिया रैंक था दो हज़ार इक्कीस में। ओ बी सी के बच्चे को छह सौ छह नंबर पर कॉलेज मिला था, सोलह हज़ार दो सौ चौहत्तर ऑल इंडिया रैंक था। ई डब्ल्यू एस के बच्चे को छह सौ पाँच नंबर पर कॉलेज मिला था, सोलह हज़ार आठ सौ सत्रह ऑल इंडिया रैंक था। एस सी के बच्चे को चार सौ पचास और एस टी के बच्चे को चार सौ तीस नंबर पर कॉलेज मिला था, ऑल इंडिया रैंक था एस टी का एक लाख छप्पन हज़ार बावन। जितनी सारी कट ऑफ मैं ये बोल रहा हूँ, ये इस वीडियो में स्लाइड्स आपके सामने डिस्प्ले होंगी तो बहुत आराम से आप एनालाइज कर सकते हैं।
अगली बात करते हैं भारत के खूबसूरत शहर chandigarh की। chandigarh यूनियन टेरिटरी है और दो हज़ार इक्कीस में chandigarh का एक अकेला जो medical college है उसमें जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को जो पचासी परसेंट स्टेट कोटा की कट ऑफ है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, पाँच सौ उनहत्तर पर कॉलेज मिल गया था। चौंतीस हज़ार छः सौ बहत्तर ऑल इंडिया रैंक थी। एस सी के बच्चे को चार सौ पाँच नंबर पर कॉलेज मिला था, एक लाख छियासी हज़ार दो सौ इकतीस ऑल इंडिया रैंक थी। बाकी डेटा अवेलेबल नहीं है क्योंकि यहाँ फाइनली कॉलेज इसी रैंक पे मिला था। इस प्रकार से स्टूडेंट्स ये कुछ स्टेट्स आपके सामने थे। अगला स्टेट chhattisgarh. chhattisgarh पे मैं आ रहा हूं जो अपनी डाइवर्सिटी के लिए जाना जाता है। नीट दो हज़ार इक्कीस में chhattisgarh का all India category cut off था जनरल पाँच चार नौ पाँच सौ उनचास नंबर सैंतालीस हज़ार दो सौ इकतालीस पे, ओ बी सी पाँच सौ तैंतालीस पचास हज़ार नौ सौ एक, ई डब्ल्यू एस पाँच सौ तीन बयासी हज़ार तीन सौ सैंतालीस all India rank, S C चार सौ छियासठ ग्यारह हज़ार सॉरी एक लाख सोलह हज़ार तीन सौ छियानवे ऑल इंडिया रैंक और एस टी तीन सौ चौवन दो लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ नब्बे। chhattisgarh में आपको याद दिला दूं पिचासी परसेंट जो स्टेट कोटा है उसकी काउंसलिंग की कट ऑफ मैंने अनाउंस की है। Number of medical colleges eight है and total number of medical seats है नाइन सिक्स फाइव। इसके बाद देश की राजधानी delhi पे आते हैं। delhi का दबदबा मेडिकल एजुकेशन में है, जैसा आप जानते हैं। दुनिया का हर एक आदमी एम्स के बारे में जानता है और भारत का हर एक बच्चा एम्स दिल्ली जाना चाहता है। अब दिल्ली का जो स्टेट कोटा है पचासी परसेंट कोटा, उसकी कट ऑफ की जानकारी मैं आपको दे रहा हूं। जो D U Delhi state quota है उसके अकॉर्डिंग जनरल के बच्चे को छह सौ तैंतालीस नंबर पर कॉलेज मिला था, तिरपन सौ चालीस ऑल इंडिया रैंक थी। ओ बी सी पाँच सौ निन्यानवे उन्नीस हज़ार तीन सौ तीस, ई डब्ल्यू एस छः सौ बाईस दस हज़ार नौ सौ चौरानवे, एस सी पाँच सौ तेरह सात तिहत्तर हज़ार सात सौ सत्तासी और एस टी तीन सौ पचानवे एक लाख निन्यानवे हज़ार पाँच सौ छियासठ। लेकिन जो I P Kota है, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, एक मैंने पहले भी एक आपको वीडियो बताया था जिसमें I P U में इंद्रप्रस्थ में जो डिफेंस पर्सनल्स हैं उनके लिए भी रजिस्ट्रेशन होते हैं और उसके अलावा सेपरेटली जो delhi के बच्चे हैं उनके लिए भी आप ये कह सकते हैं सीट्स की अवेलेबिलिटी है। यहाँ जनरल के बच्चे को छह सौ पैंतीस नंबर पर कॉलेज मिला, ओ बी सी को छह सौ दस नंबर पे, एस ई डब्ल्यू एस के बच्चे को छह सौ छत्तीस नंबर पे, S C four eight four and S T three eight four. इस प्रकार से टोटल दिल्ली के जो गवर्नमेंट medical colleges हैं उनका नंबर है आठ और टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं बारह सौ सैंतालीस। ये स्टेट कोटा की मैं बात कर रहा हूँ। ऑल इंडिया के जो इंस्टीट्यूट्स हैं वो इसमें इंक्लूड नहीं है। यहाँ सिर्फ स्टेट के medical colleges जो स्टेट कोटा के अंडर आते हैं वो मैंने आपको बताए हैं। तो इस प्रकार से aasam से लेकर delhi तक, पूर्वोत्तर से लेकर देश की राजधानी delhi तक जितने सारे medical colleges पचासी परसेंट सीट्स के अंडर आते हैं, स्टेट कोटा में आते हैं, उनकी कंप्लीट डिटेल स्टूडेंट्स मैंने आपको बताई है। दो हज़ार इक्कीस का कट ऑफ ये रहा था, आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं, हम भी पहले प्रिडिक्शन कर चुके हैं और आपने उसमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है।
ये कट ऑफ जो पिछले साल रही थी डेफिनेटली उससे पंद्रह से बीस नंबर कम रहने वाली है। fifteen to twenty marks definitely ये नीचे आएगी। जैसे ऑल इंडिया कोटे की ओवरऑल जो कट ऑफ थी वो जनरल ओ बी सी छह सौ मार्क्स से नीचे थी, तो इस बार हमारा मानना है, आकलन है कि ये पाँच सौ अस्सी तक आ जाएगी। आप इस वीडियो के माध्यम से इन पांच स्टेट्स की यूनियन टेरिटरीज की जानकारी लें। अगले वीडियो में फिर पांच स्टेट्स और अलग अलग स्टेट्स के साथ मैं आऊँगा। इस प्रकार से पूरे भारत के सभी राज्यों को कवर करते हुए सभी राज्यों की मेडिकल कॉलेजेस की संख्या और उनकी सीट्स, पचासी परसेंट कोटा जो है उसमें लास्ट ईयर कट ऑफ क्या रही थी, ये जल्द ही मैं आप तक पहुंचाऊंगा। Wait and watch, enjoy your life. आप सुन रहे थे MM Baldodia को और मैं आपके साथ जुड़ रहा हूं अभिव्यक्ति के माध्यम से। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।